हेलो इंजिनियर्स वेलकम टू इलेक्ट्रिक हेवेन आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि सिंगल फेज लाइन में हम लोग जब बोल्टेज मेजर करता हूं तो 240 होता है जब हम लोग 3 फेज मेजर करता हूं चास्तो पंद्रा की होता है क्यों 240 ब्लास 240 ब्लास 240 सेवेन ट्वेंटी फोल नहीं होता है इस टॉपिक को समझने से पहले हम लोग को थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा हम लोग एचेस लेवल में जो वेक्टोर अडिसेन पाड़े थे ठीक है वो हम लोग को थोड़ा समझने चाहिए दो टाइप का ठीक है दो टाइप का हम लोग के अडिसेन होता है एक होता है स्केलर ठीक है और एक होता है वेक्टर ठीक है स्केलर अडिसेन में हम लोग जैसे करता है क 2 plus 5 5 plus 2 is equal to 7 और 3 plus 8 is equal to 11 यह होगे हम लोग का scalar addition ठीक है और एक type का addition होता है जो हम लोग को HS level में पढ़े थे वह है वेक्टर addition ठीक है उसमें क्या होता है कि माली जे की एक आदमी इधर ते चलना स्टार्ट किया ठीक है फिर एक mode आया फिर आदमी इधर चला गया माली जे की एक पॉइंट से स्टार्ट किया है भी में आया फिर इधर मोड लिया फिर सी में चला गया तो आदमी का total माल जे की इधर 5 कि मी कि मी इधर 2 कि मी गया है तो अगर scalar में हम लोग देखेंगे स्केलर में तो इसका सामेसर होगा 5 प्लास 2 इसकाल टू 7 कि मी आदमी गया है अकर भेक्टर मतलब एडिशन में हम लोग देखेंगे वेक्टर करने जब्स तो आदमी इधर से A से B गया है B से सी गया है तो इसका रिज रिसल्टेंगी ना सिचन में सिता इसका Bay को एक gdy कि मटिशा कंब इनन व्हें की कि मालेजेड कि इधर इधर आया इधर गया यह हो कि अपका absolument स्थ इसका ब्रीं कोई सिंगल फेज सिस्टेम में भोल्टेज मेजर करता हूं तो मारे फ्री फेज फोर गयार शिस्टेम इसमें हम लोग कोई एक फेज का भोल्टेज मेजर करेंगे तो माल्टिमीटर को आर और न के बीज में मतलब आर फेज और न्यूटरल के बीच में, जब हम लोग माल्डिमीटर लागाएंगे, तो इधर 240 दिखाएगा, और जब हम लोग 2 फेज के अंदर माल्डिमीटर लागाएंगे, आर और वाई के बीच में, तो चास्सो पांदर बोल दिखाता है, तो आज हम लोग का यही में जब हम लोग R और N के बीच में 240 दिखा रहा है, तो इसी हिसाब से, सिंगल फेज सिस्टेम में, तो इसी हिसाब से, अगर, तरी फेज सिस्टेम के अंदर तो इधर 720 बोलटिज दिखाना चाहिए, तो 240 प्लास 240 प्लास 240 मिलाखे, तो क्यू चास्सो पांदर दिखाता है तो 605 इसलिए दिखाता है कि इधर ये scalar addition नहीं होता है 3-page system के जब हम लोग 2 phase के आंदर में voltage measure करता हूँ R और Y के बीज में इधर होता है vector addition तो कैसे vector addition होता है ये देखिए ये R और Y जो मतलब phase के आंदर हम लोग voltage measure करेंगे R और Y के आंदर में voltage measure करेंगे तो इधर क्या होगा R और N इसका voltage हम लोग किन्दरा चेक किया 240 और Y और N के बीच में 240 ठीक है इधर 240 प्लास 240 ये आइस स्केलर addition नहीं होता है इधर क्या होता है vector addition होता है माले ज़िए कि R और N वेक्टर प्लास Y और N वेक्टर इन दोनों का वेक्टर addition होके जो resultant vector आता है वह चास्व पंद्रा इधर displacement प्लास अंगल रहता है 120 फोल्ट ठीक है अगर आपको कोई मतलब ये वेक्टर addition कैसे होता है ये जानना है तो YouTube में बहुत तरह वीडियो है प्लास वाइन वेक्टर इसका रेजल्टन वेक्टर है आर और वाई वेक्टर ये ये अवालों का चास्व पंद्रा वोल्ट दिखाता है तो आपको तूदा पॉइंट अंसर दे रहा है कि इधर स्केलर एडिसन नहीं होता है इधर वेक्टर एडिसन होता है इसलिए थ्रीफेज सिस्टेम में दो फेज के अंदर वोल्टेज आस्व पंद्रा वोल दिखाता है यही था आज हम लोग का ट्रॉपिक तो आईसे इलेक्ट्रिकल रिलेट्रिन इंडेस्ट्री वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल इलेक कीजिए फ्रेंट के लोग सियाद कीजिए थैंक यू